Hello and welcome everyone. आज हम डिस्कस करेंगे sugarcane की डिजीजेस के बारे में। sugarcane की डिजीजेस में हम पांच डिजीजेस के ऊपर मेजर फोकस करेंगे, जो कि है red rot of sugarcane, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिजीज़ है sugarcane की, जिससे बहुत ज़्यादा यील्ड लॉस देखने को मिलता है। सेकंड है कॉमन Smut या फिर whip smut disease of sugarcane. Third है Grassy shoot disease, fourth है Ratoon Stunting एंड लास्ट में हम पोक बिंग डिजीज़ को स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम सारे डिजीजेस के कॉजल ऑर्गेनिज्म को देख लेते हैं एक साथ, ताकि ये याद करने में इजी रहे। Red rot of sugarcane जो है वो फंगस Colletotrichum falcatum के द्वारा कोज की जाती है। Smut of sugarcane जो है वो अस्टिलेगो सिटेमिनिया के द्वारा कोज की जाती है और Grassy Shoot जो डिजीज है वो फाइटोप्लाज्मा के द्वारा कोज की जाती है। और जहाँ पर आपको पता है वायरसेस या फाइटोप्लाज्मा का केस आता है वहाँ पर कोई ना कोई vector जरूर होता है, इंसेक्ट vector. तो Grassy Shoot disease को इन, ट्रांसमिट करता है aphid. Ratoon stunting of sugarcane जो है वो एक बैक्टीरिया के द्वारा कोज की जाती है, जो बैक्टीरिया का नाम है क्लेवीबैक्टर जाइली या फिर इसे ही लीफीसोनिया जाइली के नाम से भी जाना जाता है। और लास्ट डिजीज है पोक बिंग डिजीज, जो कि फंगस फ्यूजेरियम फ्यूजिकोराई के द्वारा कोज की जाती है। सबसे पहले हमारी डिजीज है red rot of sugarcane. Red rot of sugarcane जो डिजीज है ये सबसे ओल्डेस्ट डिजीज में से है sugarcane की, जो कि लगभग हर उस कंट्री में पाई जाती है जहां पर गन्ने की खेती की जाती है। और इसमें देखा जाता है कि अगर ये बहुत सीवियर कंडीशन में आई तो एपिडेमिक भी कोज कर सकती है और कंप्लीट लॉस कर देती है कैन प्रोडक्शन में या sugarcane के प्रोडक्शन में कंप्लीट लॉस हो जाता है अगर ये बहुत लार्ज एरिया पर देखने को मिलती है। अगर हम इसके सिम्टम्स की बात करें, सबसे पहला तो जहाँ पर आया Colletotrichum, वहाँ Colletotrichum फंगस से हमें हमेशा एक चीज़ याद रखनी है कि Colletotrichum फंगस की एसेक्सुअल फ्रूटिंग बॉडी होगी एसरवुलाई, और एसरवुलाई जो है वो एसेक्सुअल फ्रूटिंग बॉडी हमें प्लांट पार्ट्स के ऊपर भी देखने को मिलती है, यानी कि वो हमें विजिबल भी होती है। तो ये वाली चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब इसके सिम्टम्स की बात करें तो जैसा हम हमेशा पढ़ते हैं कि डिजीज़ के नेम से क्या इंडिकेट हो रहा है, red rot of sugarcane, इसका मतलब कुछ रेड कलर के सिम्टम्स बनेंगे और sugarcane के केन्स की रोटिंग होने लग जाएगी। ये इसके बेसिक से सिम्टम्स होंगे जो नेम से पता लग रहे हैं। अब सिम्टम्स जो हैं वो लीव्स पे भी दिखाई देते हैं और केन्स पे भी दिखाई देते हैं। अगर हम लीव्स की बात करें तो सबसे पहले आपको जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स याद रखना है वो रखना है कि कलर का लॉस हो जाता है, यानी कि ग्रीन पिगमेंट जो है, जो क्लोरोफिल है लीफ से, वो हट जाता है, उसका लॉस हो जाता है। और थर्ड और फोर्थ जो लीव्स है वहाँ पर सबसे पहले सिम्टम्स दिखाई देते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको ध्यान में रखनी है कि red rot of sugarcane जो है उसके सबसे प्राइमरी जो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स है वो थर्ड और फोर्थ लीव्स के ऊपर दिखाई देते हैं।
इसके अलावा ये डिजीज़ कब देखने को मिलती है? जस्ट आफ्टर रेनी सीजन। जैसे जुलाई अगस्त वाला महीना है, रेनी सीजन के बाद में ये डिजीज़ देखने को मिलती है, जिसमें sucrose का फॉर्मेशन जो है वो स्टार्ट होने लग जाता है, प्लांट अपनी वेजिटेटिव ग्रोथ को कंप्लीट कर चुका होता है, उस टाइम पर ये डिजीज़ देखने को मिलती है। और जो पर्टिकुलर टॉप पोर्शन है पूरे प्लांट का वो उसकी वीदरिंग होने लग जाती है। अब यहाँ पर जैसे आप इमेज में देख सकते हैं, सबसे पहले इमेज आपको दिखा रही है लॉस ऑफ कलर। यहाँ पर देखो ग्रीनिश पिगमेंट बिल्कुल एब्सेंट दिख रहा है और पूरा का पूरा जो प्लांट की लीव्स है वो वाइट कलर में चेंज हो रही है, यानी कि लॉस ऑफ कलर हो चुका है। थर्ड और फोर्थ लीव्स पे सबसे पहले सिम्टम्स दिखेंगे। सेकंड अगर हम देखें तो रेड पैचेस बनने लग गए हैं ऐश कलर के सेंटर्स मिड रिब के ऊपर। ये आप रेड कलर के सिम्टम्स यहाँ पर देख सकते हो, जस्ट रेड कलर के पैचेस दिख रहे हैं जहां पर बीच में ऐश कलर का सेंटर डेवलप हो रहा है। इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। और उसके अलावा पूरा जो टॉप पोर्शन है, ये जो टॉप पोर्शन है ये पूरा का पूरा इसकी वीदरिंग हो चुकी है, ये सूख चुका है पूरा का पूरा टॉप पोर्शन। नेक्स्ट अगर हम बात करें symptoms on the canes, canes पर अगर सिम्टम्स की बात की जाए तो केन्स जो हैं वो बहुत ही लाइट हो जाएंगे वेट में, आराम से इजीली टूट जाएंगे, यानी कि उनको ब्रोकन करना बहुत आसान हो जाएगा। लेकिन जो मेजर कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम दिखता है केन्स के ऊपर वो दिखता है कि डिजीज केन्स जो है अगर उनको हम लॉन्जिट्यूडली काटते हैं तो हमें रेड कलर के टिश्यूज़ का फॉर्मेशन दिखता है, बिल्कुल रेड कलर के। और सिर्फ रेड कलर के टिश्यूज़ का फॉर्मेशन ही नहीं, ये रेड कलर के जो टिश्यूज़ हैं इनके बीच में ग्रेइश कलर जो है वो फिल रहता है, यानी कि ओनली रेड कलर नहीं, रेड कलर के अंदर ग्रेइश जो पिगमेंट्स है वो देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि when the disease canes are splitted open longitudinally, जब हम इनको लॉन्जिट्यूडली काट कर देखते हैं तो red tissues are seen which are intermingled with white tissues in the pith. White tissues या फिर ग्रेइश टिश्यूज जो है वो रहेंगे बीच में वेस्कुलर रीजन में। वो क्या होता है बेसिकली वाइट माइसीलियम ग्रोथ होती है फंगस की, और उसी के साथ में हमें डार्क डॉट्स दिखाई देते हैं, वो क्या होती है एसरवुलाई ऑफ the fungus. और एसरवुलाई क्या है, एसेक्सुअल फ्रूटिंग बॉडी है कोलेटोट्राइकम फंगस की। ये जैसे इमेज में दिख रहे हैं red colour, only red colour की पिगमेंटेशन के साथ में बीच में जो है, बीच में ग्रे सेंटर जो है वो माइसीलियम है फंगस का। तो ये कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स आपको ध्यान में रखने हैं। हमने क्या सिम्टम्स पढ़े कि सबसे ज़्यादा जो दो इंपॉर्टेंट सिम्टम है कैरेक्टरिस्टिक्स लीव्स के ऊपर, तो सबसे पहले सिम्टम्स थर्ड और फोर्थ लीव्स के ऊपर दिखाई देंगे। और उसके अलावा केन्स की बात करें तो जब हम उन केन्स को काट कर देखेंगे तो रेड कलर के टिश्यूज़ के साथ में बीच में वाइट कलर के पैथोजन के माइसीलियम ग्रोथ दिखेगी या ग्रेश कलर के माइसीलियम की ग्रोथ दिखेगी और वहाँ पर ब्लैक डॉट्स का फॉर्मेशन होता दिखेगा। जैसे कि ये इस वाले इमेज में आपको शो हो रहा है, ब्लैक डॉट्स का फॉर्मेशन दिखेगा जो कि क्या है, एसरवुलाई है। ब्लैक डॉट जो है वो पर्टिकुलर एसरवुलाई है जो कि कोलेटोट्राइकम फंगस की एसेक्सुअल फ्रूटिंग बॉडी है। फेवरेबल कंडीशंस की बात करें तो अभी हमने डिस्कस किया कि आफ्टर रेनी सीजन ये देखने को मिलता है, तो रेन और इरिगेशन वाटर जहाँ पर जिसकी उसकी प्रेजेंस देखने को मिलेगी वहाँ पर ये डिजीज़ ज़्यादा सीवियर होगी। विंड और इंसेक्ट्स जो है वो भी इस डिजीज़ को ट्रांसमिट करने में रेस्पॉन्सिबल होते हैं। और दूसरा sugarcane सेट्स, आपको पता है जब हम sugarcane के सीड्स यानी कि उसके सेट्स को काम में लेते हैं, उसका जो प्लांटिंग मटेरियल है उसको sugarcane के प्लांटिंग मटेरियल को हम बोलते हैं सेट, और sugarcane का पर्टिकुलर जो इन्फ्लोरेसेंस होता है, ये इन्फ्लोरेसेंस जो होता है इसको हम बोलते हैं एरो। तो ये दो टर्म्स आपको याद रखनी है। एरो जो है वो पर्टिकुलर sugarcane का इन्फ्लोरेसेंस है और सेकंड जो सेट्स है वो उसका प्लांटिंग मटेरियल है। तो अगर हम प्लांटिंग मटेरियल ही इंजर्ड या इन्फेक्टेड लेंगे तो आगे डिजीज जो है उसके वो ज़्यादा स्प्रेड होगी। इसके डिजीज साइकिल की बात करें तो सबसे पहले क्या होगा, स्पोर्स रहेंगे। स्पोर्स जो है वो विंड और रेन के थ्रू आगे ट्रांसमिट होंगे। उसके बाद में ये नए प्लांट को इन्फेक्ट करेंगे। नए प्लांट में पिंक और रेडिश डिस्कलरेशन देखने को मिलेगा पिथ का। ये फंगस ओवर विंटर कर सकती है डेब्रीज में, पर सेट्स में बहुत कम देखने को मिलती है। उसके बाद में इस पर पेरीथीसिया डेवलप होते हैं और सेक्सुअल स्पोर्स एस्कोस्पोर्स का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। तो इससे एस्कोस्पोर्स बनते हैं और एस्कोस्पोर्स फिर आगे न्यू जो सीजन आता है उसमें डिजीज कोज करता है। नेक्स्ट आते हैं इसके कंट्रोल मेजर्स। तो हमने पहले जो जो चीज़ें पढ़ी, लाइक हम अगर इंजर्ड सेट्स को या फिर इन्फेक्टेड सेट्स को यूज़ करते हैं तो डिजीज़ सबसे ज़्यादा आती है, तो हम क्या करेंगे, disease-free सेट्स को यूज़ करेंगे। उसके अलावा अगर हमें कोई प्लांट इन्फेक्टेड दिख रहा है इनिशियल स्टेज में तो हम उसको हटा देंगे और उसको जला देंगे। दो से तीन साल का crop rotation लेंगे। और देखो sugarcane में मेजर डिजीजेस इसलिए भी देखने को मिलती है क्योंकि रेटूनिंग क्रॉप जो है जो ली जाती है उसमें ज़्यादा अटैक देखने को मिलता है sugarcane में। तो रेटूनिंग जो है अगर ऐसी पर्टिकुलर जगह पर ऐसे डिजीजेस देखने को मिल रही हैं तो फिर वहाँ पर रेटूनिंग जो है उसको अवॉइड करना चाहिए। रेटूनिंग क्या होता है, एक बार फसल ले ली और उसी के स्टबल्स जो बचे हैं फील्ड पर उसी से नेक्स्ट ईयर दूसरी क्रॉप ले लेना, जिससे सीड रेट जो है, जो हम सीड रेट ले रहे हैं उसके उसके ऊपर जो खर्चा हो रहा है उससे बचा जा सके। नेक्स्ट है यूज ऑफ रेजिस्टेंट वेराइटीज, जैसे इसवाड़ी सोलह सत्रह इनको हम यूज़ कर सकते हैं और सेट्स का ट्रीटमेंट कर सकते हैं बाविस्टीन के साथ में पचास wettable powder at the rate one gram per litre के हिसाब से, और अलग तरीके के जो फंजीसाइड्स हैं उनको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे डिजीज़ है smut of sugarcane.
इसे जनरली कभी कभी कॉमन Smut भी बोला जाता है और विप Smut भी बोला जाता है, क्योंकि विप Smut से आप याद रख सकते हैं, अगेन नेम इंडिकेट कर रहा है विप Smut, इसका मतलब इसका मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगा, विप का फॉर्मेशन हो जाएगा। इस पर्टिकुलर Smut में विप का फॉर्मेशन होगा। इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है अस्टिलेगो सिटेमिनिया, इसको कोज करता है और ये लगभग 10 से 25 प्रतिशत तक यील्ड लॉस कर सकता है। रेटून क्रॉप जो है वो ज़्यादा सफ़र होती है। शुगर केन की वजह से जो भी डिजीजेज हो उनमें रेटून क्रॉप जो है वो ज़्यादा सफ़र होगी क्योंकि वो थोड़ी ससेप्टेबल हो जाती है ज़्यादा। अब अगर हम बात करें कि Smut ऑफ sugarcane के सिम्टम्स क्या हैं, तो मोस्ट रिकॉग्नाइजिंग डायग्नोस्टिक फीचर जो है वो है Smut विप। Smut विप क्या होता है बेसिकली, ये देखिए, जैसे आप इस इमेज में देख सकते हैं, ये पर्टिकुलर जो ब्लैक कलर की स्ट्रक्चर आपको दिख रही है, ये ब्लैक कलर की स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं Smut विप। इसमें क्या होगा, Smut के जो स्पोर्स हैं वो one by one, one by one करके Smut के स्पोर्स जुड़े हुए हैं और ये पर्टिकुलर एक मेम्ब्रेन के द्वारा कवर रहते हैं। और जब ये मेम्ब्रेन बर्स्ट हो जाती है तब ये सारे स्पोर्स जो हैं वो विंड के थ्रू एनवायरनमेंट में डिस्पर्स हो जाते हैं और फिर नेक्स्ट क्रॉप को इन्फेक्ट करते हैं। तो ये इसका कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है कि इस तरीके से विप Smut बन जाते हैं, जिसके बाद में इन्फ्लोरेसेंस यानी कि एरो का फॉर्मेशन नहीं हो पाता है, वहां पर एरो का प्रोडक्शन ही नहीं होगा। उसके अलावा जो लीव्स हैं वो इरेक्ट हो जाएंगी और जो पूरा प्लांट है, जो पूरा केन्स है वो ग्रास लाइक अपीयरेंस देंगे, वो एकदम घास के जैसे दिखेंगे। जैसे इस इमेज में पर्टिकुलरली काफ़ी क्लियर है कि क्या सिम्टम्स होंगे। सबसे पहले एक विप Smut का या Smut विप का इमरजेंस हुआ है, स्पिंडल लीव्स जो है वो इरेक्ट हो चुकी है। अब ये जो विप Smut है, ये विप जो है ये स्ट्रेट भी हो सकता है और थोड़ा सा कर्ड भी हो सकता है, तो it may be straight और कर्ड। अफेक्टेड प्लांट जो है वो प्रोफ्यूजली टिलर्स को प्रोड्यूस करेंगे और ग्रास लाइक या घास लाइक अपीयरेंस देंगे। फेवरेबल कंडीशंस की बात करें तो विंड, ज़्यादा हवा चलेगी तो Smut के स्पोर्स का चांसेस ज़्यादा है कि वो ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस को कवर करके दूसरी जगह पे इन्फेक्शन को कोज करें। और दूसरा इन्फेक्टेड सेट्स। कंट्रोल मेजर्स की बात करें तो जो स्मटेड विप्स हमें दिख रहे हैं, जो फील्ड में अगर एक बार स्मटेड विप्स बन गए हैं तो उनको एक जगह सबको कलेक्ट करके उनको बर्न कर देंगे, उनको मैनेज कर देंगे। इसके अलावा रेटून क्रॉपिंग को अवॉइड करें, रेजिस्टेंट कल्टीवार्स को यूज़ करें और सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं बॉर्डेक्स मिक्सचर के four ratio four ratio fifty के अनुपात में। बॉर्डेक्स मिक्सचर आपको पता है 1882 में बॉर्डेक्स मिक्सचर की पीएमए मिलार्डेट के द्वारा इसकी डिस्कवरी की गई थी और इसमें जो है वो कॉपर सल्फेट, लाइम और वाटर का ये पूरा मिक्सचर होता है।
इसके अलावा हम केन्स के सॉल्यू केन्स को ट्राइमेडोफोन जो फंजीसाइड है उसको भी दो एम एल पर लीटर के हिसाब से कैन के जो सेट्स हैं उनकी शोकिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारी डिजीज़ आती है Ratoon stunting of sugar cane. Ratoon stunting of sugar cane जो डिजीज़ है वो बैक्टीरिया के द्वारा कोज की जाती है, क्लेवीबैक्टर जाइली या फिर इसे Leifsonia xyli के नाम से भी जानते हैं। ये लगभग 40% तक यील्ड में रिडक्शन कर सकता है। अब अगेन जैसा नेम इंडिकेट कर रहा है क्रॉप का, ratoon stunting, it means ratoon crop जो है उसमें ये डिजीज सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी और जो पर्टिकुलर sugarcane के केन्स हैं उनकी स्टंटिंग हो जाएगी, ग्रोथ छोटी रह जाएगी। और ग्रोथ कैसे छोटी रहेगी, देखो sugarcane का जो प्लांट है पूरा उसमें क्या होता है, नोड्स, ये नोड है और दो नोड्स के बीच का जो एरिया है इसको हम क्या बोलते हैं, इंटर नोड्स। तो जब हम बोलते हैं कि sugarcane के केन्स शॉर्टन रह गए हैं या उनके ग्रोथ की स्टंटिंग हो गई है, it means ये जो दो नोड्स हैं इनके बीच में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, इंटर नोड्स छोटे हो गए हैं जिससे अल्टीमेटली हाइट जो है वो छोटी रह गई है। तो डिजीज्ड जो केन्स होते हैं वो यूजुअली stunted growth दिखाते हैं, हमें डिजीज़ के नेम से पता लग रहा है ये सिम्टम। इसके अलावा tillering रिड्यूस हो जाती है और जो केन्स बनते हैं वो बहुत ही पतले बनते हैं। अगर टिपिकल सिम्टम्स की बात करें तो इसमें दो तरीके के डिस्कलरेशन देखने को मिलता है। जब हम केन्स को लॉन्जिट्यूडनली स्प्लिट करके देखते हैं तो हमें दो दो तरीके का डिस्कलरेशन देखने को मिलता है। एक तो यंग केन्स में, एक तो मैच्योर केन्स में और दूसरा यंग केन्स में। अगर केन्स मैच्योर हो गए हैं, वो अपनी मैच्योरिटी की तरफ जा रहे हैं तो ऑरेंज रेड कलर का डिस्कलरेशन देखने को मिलेगा और अगर यंग केन्स में है तो पिंक कलर का डिस्कलरेशन देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर सेंटर में, क्योंकि ये तो बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज़ है, तो Red Rot डिजीज़ की तरह यहाँ पर सेंटर में ग्रेइश कलर का माइसीलियम वगैरह की ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर प्योर ऑरेंज रेड कलर का डिस्कलरेशन देखने को मिलेगा अगर मैच्योर्ड केन्स है तो, और अगर यंग केन्स है तो पिंक कलर का डिस्कलरेशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। जैसे इस इमेज में दिख, दिख रहा है ऑरेंज, यहाँ पर ये जो यंग मैच्योर्ड केन है यहाँ पर ऑरेंज रेड कलर का डिस्कलरेशन दिख रहा है, जैसे ये पर्टिकुलर जो नोट्स हैं यहाँ पर, और नीचे जो की सरफेस है यहाँ पर पिंक कलर का डिस्कलरेशन देखने को मिल रहा है। फेवरेबल कंडीशंस की बात करें तो अगर कंटेमिनेटेड हार्वेस्टिंग इम्प्लीमेंट्स को यूज़ कर लिया तो डिजीज़ के स्प्रेड होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, और इन्फेक्टेड सेट्स को अगर यूज़ किया है तो डिजीज़ अकरेंस के चांसेस ज़्यादा होते हैं। कंट्रोल मेजर की बात करें तो हर डिजीज़ का कंट्रोल मेजर सबसे पहला तो यही है कि इन्फेक्टेड सेट्स को यूज़ नहीं करना है, हमें डिजीज़ फ्री सेट्स को यूज़ करना है। इसके अलावा कल्चरल प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करना है, लाइक प्रॉपर ड्रेनेज पे फोकस करना है, टाइमली होइंग एंड वीडिंग करनी है। अगर हमें कोई वीक या फिर इन्फेक्टेड प्लांट दिख रहा है पहले ही फील्ड में तो उसकी अपरूटिंग करनी है और उसको जला देना है। इसके अलावा ऐसा प्लांट जो कि विल्टिंग के, Red Rot के या Smut वगैरह के सिम्टम्स शो कर रहा है तो उसकी भी रॉगिंग कर देनी है, उसको भी प्लांट फील्ड से हटा देना है। उसके अलावा सेट्स को हमें ट्रीट करना है, हॉट वाटर ट्रीटमेंट देना है, यानी कि 52 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर देना है 30 मिनट्स के लिए, और रेजिस्टेंट कल्टीवर्स को यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारे डिजीज़ आती है grassy shoot disease of sugarcane. Grassy shoot जो डिजीज़ है वो फाइटोप्लाज्मा के द्वारा कोज की जाती है, जिसका vector है aphids. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो आपको दो ही बातें ध्यान में रखनी है, Grassy shoot disease किसके द्वारा होती है, फाइटोप्लाज्मा के द्वारा, और इसका vector कौन है, aphids. ये भी 40% तक डिजीज़ कोज कर सकता है और इसकी सीवियरिटी भी रेटून क्रॉपिंग में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर इसके सिम्टम्स की बात करें तो अगेन नेम से क्या इंडिकेट हो रहा है, शूट ग्रासी अपीयरेंस देगा। Grassy shoot means sugarcane का जो केन है वो ग्रास लाइक दिखेगा, वो बुसी अपीयरेंस देगा, वो झाड़ीनुमा अपीयरेंस देगा। प्लांट छोटा रह जाएगा और पूरा प्लांट ऐसे एकदम पेरिनियल वीड की तरह लगेगा, पेरिनियल जो ग्रास है उसकी जैसे लगेगा, एकदम घास के जैसे अपीयरेंस देगा। सिम्टम्स की हम बात करें तो प्रफ्यूज tillering होगी, बंची या फिर ग्रासी अपीयरेंस देगा पूरा का पूरा जो प्लांट है वो। शूट्स जो है वो ड्वार्फ रह जाएंगे, ग्रोथ स्टंटेड रह जाएगी। वही नेम इंडिकेट कर रहा है कि Grassy Shoot होगा, it means क्या होगा, ग्रोथ या जो साइज है वो छोटी रह जाएगी, ग्रोथ में छोटा रहेगा, tillering ज़्यादा हो जाएगी जिससे घास के जैसे या फिर बुसी अपीयरेंस देगा। और इसके अलावा जो लीव्स हैं वो भी, उनमें भी जो लीव्स जो है वो येलो कलर की दिखेंगी और वाइट लीफ का फॉर्मेशन हो जाएगा, हम बोल सकते हैं। ये देखो जैसे कि यहाँ पे पूरे कंप्लीट तरीके से सबसे पहला तो यहाँ पे पिगमेंट का लॉस दिख रहा है, लीव्स जो है वो स्ट्रेट हो गई है और वाइट कलर की हो गई है, जहाँ पे ग्रीन कलर का पिगमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। दूसरा, tillering ज़्यादा हो गई है, बंची अपीयरेंस दे रहा है, ग्रासी अपीयरेंस दे रहा है पूरा का पूरा प्लांट। यहाँ पर कभी कहीं पर भी sugarcane का के केन्स का फॉर्मेशन नहीं दिख रहा है कि प्लांट बढ़ रहा हो या फिर वहाँ पर sugarcane जैसी आ, कोई sugarcane के सेट्स जहाँ पर इंटरनोड्स और नोड्स बन रहे हो वैसी कोई स्ट्रक्चर नहीं दिख रही है। इसके अलावा वाइट लीफ, वाइट लीफ बन रही है यहाँ पर पूरा, क्योंकि कोई भी पिगमेंट यहाँ पर नहीं बचा है, लाइक क्लोरोफिल जैसे पिगमेंट जो है उन वो पूरी तरीके से आ, उनका डिस्कलरेशन हो चुका है। नेक्स्ट अगर हम देखें फेवरेबल कंडीशंस, तो infected सेट्स को अगर हम यूज़ करेंगे तो इसके, इसके लिए ज़्यादा फेवरेबल होगा। कंट्रोल मेजर्स की बात करें तो वही हेल्दी सेट्स को यूज़ करना है, infected सेट्स को यूज़ नहीं करना है। इसके अलावा मैलाथियन का स्प्रे कर सकते हैं 0.16% during early stage of the crop और हॉट वाटर ट्रीटमेंट दे सकते हैं अगेन। नेक्स्ट हमारी डिजीज़ आती है sugarcane की पॉक बिंग डिजीज़। इसका बेसिकली कॉजल ऑर्गेनिज्म भी पूछा जाता है, फ्यूजेरियम फ्यूजिकोराई।
फंगस के द्वारा ये कोज की जाती है, लेकिन इसके तीन मेन कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर हैं। सबसे पहले तो पोकबिंग डिजीज़ जो है वो लीव्स के ऊपर देखने को मिलती है। दूसरा, ये रेनी सीजन में देखने को मिलती है, यानी कि जुलाई अगस्त वाला जो महीना है उस टाइम पर पोकबिंग डिजीज़ जो है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसके तीन मेन कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम्स हैं। सबसे पहला है क्लोरोटिक फेज, सेकंड है एक्यूट फेज और थर्ड है नाइफ कट फेज। क्वेश्चन पूछा जाता है नाइफ कट फेज जो सिम्टम है पर्टिकुलरली वो कौन से डिजीज में देखने को मिलता है। होता क्या है, क्लोरोटिक फेज में क्या होगा, लीव्स में जो है वो डिस्कलरेशन हो जाएगा क्लोरोफिल पिगमेंट का, तो क्लोरोटिक यानी कि येलोइंग जो है लीव्स वो देखने को मिलेगा। दूसरा, पोकविंग जो डिजीज़ है उसमें सबसे पहले श्रिंकल्ड लीव्स दिखेंगी। जैसे सपोज कि ये sugarcane की कोई लीव्स है तो यहाँ पर एकदम मुरझाई हुई सी या फिर हम बोल सकते हैं सिकुड़न जो देखने को मिलती है, लीव्स की सिकुड़न देखने को मिलेगी विदाउट कोई भी पिगमेंट के डिस्कलरेशन के। बीच का जो मिड वाला पोर्शन है वहाँ पर सिकुड़न देखने को मिलती है इस पर्टिकुलर डिजीज़ में। उसके बाद में इसमें क्लोरोटिक फेज देखने को मिलेगी, वही क्लोरोफिल पिगमेंट्स वगैरह का डिस्कलरेशन हो जाएगा। अक्यूट फेज या टॉप रोट फेज देखने को मिलेगी, टॉप वाला जो पोर्शन है उसकी रोटिंग होने लग जाएगी। और नाइफ कट फेज, ऐसे लगेगा कि टिश्यूज़ को एक शार्प नाइफ से कट कर दिया गया है, इससे बोलेंगे नाइफ कट फेज, जो कि इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है कौन सी डिजीज़ का कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। इसके मैनेजमेंट की बात करें तो ऐसे कैंस जो कि इस पर्टिकुलर नाइफ कट फेज को या टॉप रोट फेज को शो कर रहे हैं, उनको हम उनको हम इन्फेक्ट जो इन्फेक्टेड केन्स हैं उनको हटाकर फील्ड से और उसके बाद में उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। हम डिफरेंट फंजीसाइड्स जैसे कि बाविस्टीन वगैरह का, ब्लिटॉक्स वगैरह का इफेक्टिव स्प्रे कर सकते हैं ताकि इफेक्टिव रिडक्शन देखने को मिले इस पर्टिकुलर डिजीज़ में। और इसके अलावा healthy seed materials, healthy seeds को, रेजिस्टेंट वेराइटीज़ को तो यूज़ करना ही है। और इसके अलावा एक अच्छी स्पेसिंग रखी जा सकती है sugarcane की प्लांटिंग के टाइम पर अगर इस डिजीज़ से कंट्रोल पाना है तो। अभी हमने डिजीज़, पांचों डिजीज़ेस का डिस्कशन किया sugarcane की, जो कि इंपॉर्टेंट डिजीज़ेस थी। सबसे पहली डिजीज़ थी red rot of sugarcane. Red rot of sugarcane में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान में रखना है, सबसे पहले तो इसके किस पर्टिकुलर फंगस के द्वारा होती है, Colletotrichum falcatum से होती है। Colletotrichum की एसेक्सुअल फ्रूटिंग बॉडी क्या है, एसरवुलाई है, जो कि ब्लैक डॉट्स के रूप में केन्स के ऊपर दिखाई देती है। Red rot of sugarcane जो है उसके सिम्टम्स सेकेंड और थर्ड लीफ पे दिखना शुरू होते हैं और उसके बाद में डिस्कलरेशन हो जाता है। अगर हम लॉन्जिट्यूडली स्प्लिट करके देखते हैं केन्स को, केन्स को काट कर देखते हैं तो वहाँ पर पिंक या फिर रेड कलर, रेड कलर का जो है हमें रेड कलर के टिश्यूज़ दिखते हैं जो कि वाइट माइसीलियम या वाइट ग्रेश माइसीलियम से फिल रहते हैं। Whip smut of sugarcane का कॉजल ऑर्गेनिज्म है अस्टिलेगो सिटामिनिया।
जिसमें कि इसका कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है कि इसमें विप Smut बन जाता है। इससे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि पर्टिकुलर स्टेम जो है उसके अंदर कौन से टाइप की Smut जो है वो कोज करती है। लाइक like हमने पढ़ा कि वीट में हमने Smut पढ़ा था, वहाँ पर ग्रेन्स जो थे, ग्रेन वाला पार्ट जो था वहाँ पर स्मटेड स्पोर्स का फॉर्मेशन हो रहा था, लेकिन sugarcane की जो Smut डिजीज़ है वहाँ पर हमें स्टेम में उसके Smut स्पोर्स देखने को मिलते हैं, स्टेम में इन्फेक्शन देखने को मिलता है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। और इसका कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम क्या होगा कि विप Smut या Smut विप भी बोल सकते हैं, इसका फॉर्मेशन होता है, जो कि बेसिकली होते क्या है, Smut के स्पोर्स होते हैं जो कि स्ट्रेट या फिर कर्ल्ड ऐसे एक स्ट्रक्चर ही बना लेते हैं। नेक्स्ट है grassy shoot disease. Grassy shoot disease phytoplasma से होती है, जिसको कि aphids के द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है। और नेम मेजर सिम्टम क्या है, प्लांट जो है sugarcane के जो केन्स हैं वो ग्रासी अपीयरेंस देंगे, उनकी जो डेवलपमेंट है वो नहीं हो पाता है और बुसी झाड़ीनुमा जैसी अपीयरेंस देंगे। नेक्स्ट है Ratoon Stunting. ये सबसे ज़्यादा रेटूनिंग क्रॉप में देखने को मिलती है, क्लेविबैक्टर जाइली नामक बैक्टीरिया से होती है और रेटून जो क्रॉप है उसकी ग्रोथ छोटी देखने को मिलती है। पोक विंग जो डिजीज़ है इसमें तीन तरीके के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, क्लोरोटिक, अक्यूट फेज और नाइफ कट फेज, जो कि इनिशियली जब रेनी सीजन होता है तब जुलाई अगस्त के महीने में देखने को मिलती है। और इसमें जो लीव्स हैं उसकी सिकुड़न से सबसे पहले सिम्टम्स जो है वो स्टार्ट होते हैं और ये फ्यूजेरियम फ्यूजिकुराई नाम के फंगस के द्वारा कोज होती है। तो ये था sugarcane की सारे डिजीजेस के बारे में। होपफुली आपको सब समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम नेक्स्ट क्रॉप के डिजीजेस के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.